हमरा मालूम बा विधायक जी तोहरा ताकत और पावर के बारे में, लेकिन तोहरा अंदाजा नहीं किया हमरा पागलपन के बारे में।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का filmy wala यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में हम बात करने वाले हैं सूर्यवंशम भोजपुरी मूवी के Box Office Collection के बारे में। साथ ही साथ हम बात करेंगे कि ये फिल्म कितने सिनेमा हॉल में रिलीज हुई है, तो वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। सूर्यवंशम ये एक एक्शन, रोमांस और ड्रामा से भरपूर फिल्म है, जिसे 30 अगस्त साल 2024 को यानी आज ही के दिन रिलीज किया गया है। फिल्म के स्टारकास्ट में पावर स्टार पवन सिंह के साथ आस्था सिंह नजर आएगी, जो कि एक नई एक्ट्रेस है और आस्था सिंह इसी फिल्म से भोजपुरी इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाली है। हालांकि आस्था सिंह ने इससे पहले काफी एल्बम के गानों में काम किया है, लेकिन ये इनकी एज ए लीड एक्ट्रेस के रूप में पहली भोजपुरी फिल्म है। इस फिल्म में म्यूजिक दिया है, फिल्म की स्टोरी लिखी है और इस फिल्म को डायरेक्ट किया है रजनीश मिश्रा ने, जो कि काफी कमाल के डायरेक्टर है। और इस फिल्म को प्रोड्यूस किया है निशांत उज्जवल ने। इस फिल्म में पावर स्टार पवन सिंह का दमदार एक्शन डायलॉग डिलीवरी हमें देखने को मिलेगा। इस फिल्म में पावर स्टार पवन सिंह किसान की भूमिका में नजर आएंगे। इस फिल्म के गाने ऑलरेडी सुपरहिट हो चुके हैं।
झमका के दांते से ओढ़नी दबा के।
दोस्तों, सूर्यवंशम ये फिल्म साल 2024 में रिलीज होने वाली पावर स्टार पवन सिंह की साल की पहली फिल्म है। इससे पहले इनकी फिल्म साल 2023 में रिलीज हुई थी हर गंगे, जो कि थिएटर्स में 50 दिन तक चली थी और दर्शकों ने उस फिल्म को काफी पसंद किया था। तो क्या ये फिल्म हर हर गंगे फिल्म का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या नहीं, ये तो वक्त ही बताएगा। बात करें सूर्यवंशम के first day box office collection के बारे में, तो सूर्यवंशम इस फिल्म को ऑल ओवर इंडिया में लगभग 40 सिनेमा हॉल के साथ रिलीज किया गया है और ये फिल्म फर्स्ट डे पे लगभग 10 से 12 लाख की कमाई करने वाली है और इस फिल्म का बजट लगभग एक करोड़ अस्सी लाख के आसपास रखा गया है। तो क्या ये फिल्म अपना बजट रिकवर कर पाएगी, हिट होगी, सुपर हिट होगी, ब्लॉकबस्टर होगी या फिर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर होगी? आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताएं और ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग जानकारी रेगुलर पाने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।